अब की बार झोला तैयार, अब की बार प्रधानमंत्री फरार।
मंदिर गिनवा रहे हैं।
अच्छे दिन बोल के कच्चे दिन में ला दिया। और प्रधानमंत्री, यही प्रधानमंत्री जब बोलते थे, भाइयों बहनों मुझे विपक्ष सदन में बोलने नहीं दे रहा है, इसलिए मैं पब्लिक में आके बोल रहा हूँ। कहा था नहीं कहा था?
हम्म।
हाँ, जनता जनार्दन है, तो जब जनता जनार्दन है तो फिर प्रधानमंत्री जनता से बड़ा कैसे होता है? इस बार जो है ना, मामा की सरकार पर बुलडोजर जनता चलाने वाली है। इनके नेता भी दौड़ाए जाएंगे चौबीस में, और हम दौड़ाने क्या है, हमारा वोट। जो प्रधानमंत्री कहते हैं मेरा बूथ सबसे मजबूत, तो हम जनता कह रहे हैं कि हमारा वोट।
नमस्कार, मैं JYOTI YADAV और आप देख रहे हैं National Dastak। सात जुलाई आज कांग्रेस के लिए एक बड़ा दिन था और साफ तौर पर वो याद होगा आपको कि मोदी सरनेम पर किस प्रकार से टिप्पणी करके बुरे फंस गए थे राहुल गांधी। हालांकि वो भी हुआ कि बीजेपी का ये कहना था कि ओबीसी समाज की भावनाएं आहत हुई हैं और वो कहीं ना कहीं ओबीसी समाज के लोगों को नीची जाति का कहना चाहते हैं, लेकिन इससे भी इनकार कर दिया था। ये बयान खुद ओबीसी समाज के अध्यक्ष का आया था। इस बीच में आज सात जुलाई पर कोर्ट के फैसले ने बिल्कुल भी राहत नहीं दी है राहुल गांधी को। साफ तौर पर जो दो साल की सज़ा सुनाई गई थी अभी वो लगातार बरकरार है। इसी को लेकर कांग्रेस जगह-जगह प्रदर्शन करती भी दिखाई दे रही थी। इस वक्त मेरे साथ KALEEM SHAIKH जो बेधड़क बोलते हैं और उनकी वीडियो और इनके चेहरे से तो बाकायदा आप इन्हें जानते होंगे, तो सीधे तौर पर इनसे मैं बातचीत करना चाहूँगी, क्या कहेंगे?
क्या कहेंगे, आपको पता ही है, सत्ता कभी भी विपक्ष, मतलब जब से ये सत्ता नौ सालों में मैं देख रहा हूँ कि विपक्ष को जो है एक द्वेष भावना से कार्रवाई कर रही है। अभी देखिए कि अगर कोई विपक्ष का नेता भी हो तो उसकी सुरक्षा की गारंटी जो है सरकार के ऊपर होती है। फिर राहुल गांधी के ऊपर ये सब चीज़ें आके निकल के आती हैं।
हम्म।
कभी राहुल गांधी गांधी पप्पू बन जाता है। तो कैसा है कि जब नरेंद्र मोदी साहब हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, जब दिल्ली इलेक्शन में उनचास गाली गिनवाते हैं, कर्नाटक इलेक्शन में इक्यानवे गाली गिनवाते हैं, तो और बाद में ढाई किलो गाली भी वजन तोल लेते हैं, तो ये क्यों करते हैं? आपको पता ही होगा। क्योंकि पब्लिक लिसन ना, विपक्ष नहीं, ये पब्लिक सिंपैथी पाने के लिए तो प्रधानमंत्री अपने पब्लिक मीटिंग में बोलते हैं ये चीज़ें।
तो कह रहे हैं ना विपक्ष गालियां देता है, विपक्ष गालियां। कह रहे हैं राहुल गांधी का अहंकार देखिए कि सॉरी तक।
सुनो तो यार, नहीं नहीं, आप पूरा बात तो करने दीजिए।
हाँ।
तो ये सिंपैथी के लिए प्रधानमंत्री पब्लिक मन से कहते हैं कि मुझे गाली दी जा रही है, ये खुद को अपने मतलब विक्टिम कार्ड खेलते हैं प्रधानमंत्री। लेकिन इस बार जो है प्रधानमंत्री के साथ हालात जो है टोटल विपरीत चल रहा है। प्रधानमंत्री को हम जनता समझ रहे हैं।
हम्म।
अब प्रधानमंत्री को मैं बार-बार कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री दौड़ाए जाएंगे, इनके नेता भी दौड़ाए जाएंगे चौबीस में, और हम दौड़ाने क्या है, हमारा वोट।
जो मेरा अधिकार है। हम इसी से हम मतलब ये हम जनता के पास और कुछ चारा नहीं है। ये जो वोट है इससे हम दौड़ा देंगे प्रधानमंत्री को। और प्रधानमंत्री मित्रों की प्लेन में बैठ के आए थे 2014 में, उसी मित्रों के प्लेन में बैठ के चले जाएंगे।
क्या
आपको शायद पता ना होगा। और साढ़े आठ हज़ार करोड़ का जो प्लेन लिया है वो चीज़ छीन लेंगे हम जनता, क्योंकि वो हम जनता के पैसों का है। और कॉन्स्टिट्यूशन में ये राइट्स है हमारे जनता।
कह रहे हैं उनका छोड़िए, विपक्ष की तो खाट खड़ी हो गई है, राहुल गांधी को तो कोर्ट भी राहत नहीं दे रहा।
खाट खड़ी हो गई विपक्ष की। तो सुनो, खड़ी हो गई खाट है चौबीस में तुम्हारा, चौबीस में तुम्हारा। अगर न करते महंगाई तो चुन के आते दोबारा। चौ खड़ी हो गई खाट है चौबीस में तुम्हारा, चौबीस में तुम्हारा। युवा मांगे भर्ती अब तक नहीं निकाली, समझ रहे हैं हम भी तेरी हर मक्कारी। ईडी और सीबीआई के डर से भागा पवार हमारा, खड़ी हो गई खाट है चौबीस में तुम्हारा, चौबीस में तुम्हारा। अभी तुमने खाट का नाम लिया ना, तो हम जनता इनका खाट खड़ी कर चुके हैं।
अच्छा, हर एक शब्दों पे गाने बना लेते हैं आप।
अब क्या करें, हम छोटे मोटे लेखक हैं, तो हम अपने इस माध्यम से ही जनता तक पहुंचना चाह रहे हैं और ये बताना चाह रहे हैं कि ये जो वोट है यही और सत्ता से दौड़ाएंगे हमारे वोट के माध्यम से। ये मेरा वोट, जो प्रधानमंत्री कहते हैं मेरा बूथ सबसे मजबूत, तो हम जनता कह रहे हैं कि हमारा वोट। हाँ
आप मुझे ये बताइए कि जिस प्रकार से राहुल गांधी को तो राहत नहीं मिल रही है और विपक्ष के तमाम लोगों को घेरा जा रहा है,
यार, एक देखिए, राहुल गांधी का कंपैरिजन पूरे भाजपा में नहीं है। वो एक शब्द कह देते हैं राहुल गांधी, तो पूरी भाजपा की मंडली जो है उसको कैसे डिफेंड करें, कैसे उसको डिस्ट्रॉय करें, उस पर लग जाती है। तो समझ जाओ कि राहुल गांधी कितनी बड़ी शख्सियत है।
कह रहे हैं कितनी बड़ी शख्सियत है कि मोदी समाज पर टिप्पणी कर रहे हैं, साफ तौर पर नीचा दिखा रहे हैं। क्या राहुल गांधी ये बताना चाहते हैं कि वो लोग दलित हैं, दलितों का अपमान नहीं सहेगा बीजेपी सरकार?
नहीं नहीं, देखिए, दलितों का अपमान बोल रहे हैं और पेशाब करवा रहे हैं उनके ऊपर।
वो कह रहे हैं,
कौन कौन करवा रहा है? अभी आपने मामा मामा का देखा ना, सत्य करो करो सत्य कार्रवाई सख्त।
कह रहे हैं देखिए सख्त कार्रवाई हुई। हम्म।
ऐसा एक टीन का पतरा था, उसे एक जेसीबी लेके गिरा दिया और मामा चिल्ला रहा था टीवी पे बैठ के कि घर पर बुलडोजर चल गया। हम जनता बेवकूफ़ नहीं है। इस बार जो है ना, मामा की सरकार पर बुलडोजर जनता चलाने वाली है।
तो पैर तो धुल लिए, पैर भी धुल लिए, माला भी चढ़ा दी, मिठाई तक खिला दी।
पैर धो, अरे सुनो तो, तुम पहले तो तुम जनता के ऊपर मूतोगे और फिर जनता का पैर धोओगे। हम जनता बेवकूफ़ हैं।
हाँ बताओ आप, जनता बेवकूफ़ नहीं है। जनता देखो, आप लोग का खाली एक नैरेटिव चल रहा है, मोदी नहीं तो कौन आएगा, तो मोदी ही। अरे भाई, मोदी नहीं तो कौन वाला बात नहीं है, मोदी बहुत बड़ा झूठा है, तो मोदी की तरह झूठा आदमी अब हम जनता देखना नहीं चाहते हैं। प्रधानमंत्री,
सोचकर बोलिए, आपने फिर मोदी बोला, इसी को लेकर फंस गए थे राहुल गांधी कि सारे मोदी चोर क्यों?
हाँ तो मैं मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात कर रहा हूँ। अब बताइए, सरनेम पर हम टिप्पणी नहीं कर रहे हैं, आप बात आप डरा रही हैं, ये आप लोग जनता को डराती हैं, ये डराना बंद कीजिए।
सरनेम पे टिप्पणी करना खतरनाक है, डिफेमेशन केस हो जाएगा।
मैंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोला कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक एक बात भी कभी सच बोला होगा तो बताइए, आप बताइए, इनकी बातें झूठी साबित नहीं होती हैं।
तो जनता इतना प्यार क्यों करती है? वो कह रहे हैं जनता प्यार कर,
जनता प्यार नहीं करती है यार, आप लोग नैरेटिव मत बनाइए। जनता जनता बैठी है गुस्से में।
हम तो लोकतंत्र में वोट को बन, मानेंगे, वोट की चोट से जनता जिता रही है तो वोट तो दे रही है भाजपा।
और मेरी बात मेरी बात सुनिए, जनता क्यों जीताई? चौदह में क्या मुद्दा था
तो 19 में क्यों जिताया?
ना?
19 में क्यों जिताया?
उन्नीस में इसलिए जिताया, अरे यार उन्नीस में इसलिए जिताया कि प्रधानमंत्री ने एक बहुत बड़ा पासा फेंका था।
तब तक तो समझदार हो जाना चाहिए था आप लोगों को।
मैं मेरे फर्स्ट टाइम वोटरों से कहना चाहता हूँ कि आपका पहला वोट पुलवामा के शहीदों के नाम नहीं मिल सकता क्या? तो हम भावुकता में दे दिए थे। अब ये तीसरी बार हम जूता लेके खड़े हैं, ये जूता हमारा वोट है। बात समझ लीजिए आप।
अच्छा, मीडिया पर भी लिखा।
कोई प्रधानमंत्री जनता से बड़ा होता है या कोई पार्टी जनता से बड़ी होती है? और प्रधानमंत्री, यही प्रधानमंत्री बोलते थे, भाइयों बहनों मुझे विपक्ष सदन में बोलने नहीं दे रहा है, इसलिए मैं पब्लिक में आके बोल रहा हूँ। कहा था नहीं कहा था?
हम्म।
हाँ, जनता जनार्दन है, तो जब जनता जनार्दन है तो फिर प्रधानमंत्री जनता से बड़ा कैसे होता है?
तो उन्होंने कब कहा कि मैं जनता हूँ? वो तो कहना है मैं फकीर आदमी हूँ, झोला उठाकर चल दूंगा।
तो फकीर तो झोला तो तैयार है, चलो रे झोली उठाओ चौकीदार, अब जाने की तेरी रुत आई। और प्रधानमंत्री को हमने ही जनता ने अपने पलकों पे बिठाया था ना, तो अब हम जनता भी कह रहे हैं कि इन नैनों की तू था मोती, बातें तेरी निकली झूठी, वादों में तेरी कोई जोर नहीं है, वादे तेरे सब हवाई होती है, जल्दी झोला उठाओ चौकीदार, अब जाने की तेरी रुत आई। तो चौकीदार झोला पकड़ के जाएगा कहाँ पर? मित्रों के प्लेन में।
अच्छा, तो आप क्या कहना चाहते हैं प्रत्यक्ष रूप से कि इस बार राहुल गांधी चेहरा है, क्योंकि उनकी तो संसद पद की सदस्यता तक चली गई।
<laughs> चेहरा बहुत है मैडम, झूठा चेहरा नहीं ये कहिए, पर चेहरा बहुत है।
राहुल गांधी हैं या नहीं?
आपको चेहरा नहीं दिख रहा है।
अच्छा, आप दिख रहे हैं फिलहाल तो मुझे।
अच्छा एक एक
आप क्या कहना चाहते हैं कि इस बार KALEEM SHAIKH पीएम मोदी पद की दावेदारी करेंगे?
<laughs> जो इम्पॉसिबल है उसे पॉसिबल हम कैसे मान लें?
अच्छा, आप इन यही तो समस्या है आम जनता की, इम्पॉसिबल मान रखा है कि आप उस पद के लिए दावेदार।
क्या अगर पॉसिबल हो जाए ना तो सबसे पहला टेंशन आपको दूंगा मैं, अगर प्रधानमंत्री बना तो।
अच्छा, हमें देंगे
मीडिया को तो पहले आज़ाद करूंगा और उस पर जांच बिठाऊंगा, ये याद रखना।
तो अभी सख्ताई किसकी है?
पर ये तो दुआ करो कि मेरे को प्रधानमंत्री मत बनवाओ, मैं बन गया तो तुम्हारी मीडिया की शामत है।
तो हम तो गिनवा रहे हैं अच्छे दिन, बताइए, राम मंदिर गिनवा रहे हैं।
अच्छे दिन, अच्छे दिन बोल के कच्चे दिन में ला दिया। हमने सोचा था कि शर्ट के ऊपर एक कमीज आ जाएगा, अच्छे दिन आ जाएगा, और हमें क्या पता था कि कच्चे दिन आ जाएगा हमारा जनता का। कच्चे में ला दिया है, वो भी कच्चा फटा हुआ है, कच्चा भी फट गया, बताइए। तो अच्छे दिन की आप बात कर रही हैं, हाँ?
कोर्ट भी राहत नहीं दे रहा है अब तो राहुल गांधी को।
कैसे?
विपक्ष लगातार, हालांकि ये अलग बात है कि तमाम मुद्दों को लेकर विपक्ष सड़कों पर उतर रहा है, संसद नहीं सड़क पे ही जगह मिल रही है अब तो कह रहे हैं विपक्ष को।
प्रधानमंत्री देखिए, आप जो ये डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी को जानते हैं, वो कहते थे कि जब सड़कें सूनी हो जाती हैं तो सांसद आवारा हो जाते हैं। तो अब 24 में जनता इन आवारा जो भी हुए हैं इनको हम ठीक कर देंगे 24 में अपने वोटों के माध्यम से, क्योंकि हम जनता को ही अधिकार है, झोला चेक करने से लेके झोला पकड़ाने तक का अधिकार हम जनता को है कॉन्स्टिट्यूशन में, और हम अपना जो है कॉन्स्टिट्यूशनल जो अधिकार है हमें, हमें उसका हम इस्तेमाल सही जगह करेंगे, क्योंकि अब हम भावनाओं में नहीं बहना है।
अच्छा, एमपी, हम्म।
हमें पता चल गया, क्योंकि इन्हीं के जो राज्यपाल हैं इन्हीं के, वो कहते हैं कि जो है पुलवामा हमारी सरकार की गलती से हुआ था, तो वो जो हमारे जवान मरे हैं ना उसका दर्द अभी भी ताज़ा है, और ये चोट इतना देंगे हम इस बार अपने वोटों से कि ये गिनते गिनते थक जाएंगे। और जो है, अ, साथी, साथी और प्राइम मिनिस्टर दोनों मित्रों के ट्रे-, प्लेन में बैठेंगे और चले जाएंगे।
अच्छा, अडानी पर भी कोई गीत लिखा है? तमाम गीत तो आप लिखते ही रहते हैं।
हम्म, न यूं शर्म से तुम निगाहें झुका लो, अडानी का रिश्ता हमें भी बता दो, मुझे फिर से अपना चौकीदार बना दो, कोई बात अपने मन की सुना दो। मन की बात सुनाते हैं प्रधानमंत्री।
साफ तौर पर देख लीजिए एक बार फिर से KALEEM SHAIKH के साथ ये बातचीत बेहद ज़बरदस्त रही है। मुझे भी बेहद अच्छा लगता है क्योंकि जब से हमारा एक वीडियो वायरल हुआ तब से तो मुझे लगता है कि आपसे बात करना बेहद ज़रूरी है। फिलहाल इस खबर के बारे में आप लोग अपनी प्रतिक्रिया देना बिल्कुल ना भूलें। अब की बार किसकी सरकार, आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं। Camera person TOHID के साथ JYOTI YADAV.
अब की बार आपने किसकी सरकार कहा, ये कहिए अब की बार झोला तैयार।
हम्म।
अच्छा, ये आपका नारा है।
हाँ, जनता का नारा है, जनता का नारा है, मेरा नहीं है।
अच्छा, इनके नारे से आप कितना सहमत हैं? जो
अब की बार झोला तैयार।
आप भी तो जनता है,
हाँ हाँ, तो जनता ही है, तो हम ये कह रहे हैं कि आप इनका मत कहिए, जनता का कहिए कि जनता का नारा है अब की बार झोला तैयार, अब की बार प्रधानमंत्री फरार।
तो आप बताइएगा कि आपकी बार झोला तैयार सच में कर रखा है, क्योंकि सत्ता पक्ष तो दावेदारी लगातार करेगा, लेकिन वोट की चोट से तो सरकार आप ही बदलने वाले हैं। अपनी राय मुझे जरूर बताएं। Camera person TOHID के साथ JYOTI YADAV, national Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।